रेल्वे में नौकरी के नाम पर करोणों की ठागी करने वाले दो जालसाज ग्रफटार यूपी के कौशामबी में इंटेलीजन्स वर चर्वा पुलिस की संयुक्त टीम ने रेल्वे में नौकरी के नाम पर बेरोजगार यूउकों को सब्ज बाग दिखा कर करोणों की ठागी करने वाले गिरोग के दो जालसाजों को गिरफटार किया है पुस्ताच के तोरां शातिरों ने बताया कि कौशामबी के अलावा गैर जन्पत के दरजनों लोगों को अपने शिकार बनाया था शातिर जालसाजों में पास रेल्वे में ग्रूप डी का दो वेकैंसी फॉर्म भी बिला ये शातिर जालसाजों के अलावा सिक्षा विभाग में नौकरी दिलाने के नाम पर भी ठगी करते थे बेसिक सिक्षा विभाग प्रताबगड के तीन नियुक्ती पत्र भी मिले हैं इनके कबजे से एक मोहर पी डबलू डी एक मोहर उत्तरते सरकार की बरामत हुई तीन सिम कार्डवा एक अपाचे बाइक भी बरामत किया गिरफ्तार अब युक्तु में पिप्री थाने के लोकीपुर निवासी राहु पतेल पत्र चरवा थाने के ओधारपुर का सत्वन पतेल शामिर हैं इन्हें चरवा के बगुरा गाउं के पास से गिरफ्तार किया गया यह अब आरोपी नौकरी की नाम पर प्रतिक व्यक्ति से पांच लाख रुपए तक की वसूली करते थे सूत्रों की माने तो रेलवे में इनकी गहरी पकड़ थी यह लोगी यूगों को रेलवे में फर्जी तरह की ट्रेनिंग भी कराते थे अपर पुलिस अदिक्टर का शोग कुमार ने आर्श्प्रेस वारता कर मामले का खुलासा किया इसके बाद आरोपियों के खिलाफ निखा पड़ी कर जेल भेज दिया उन्होंने बता कि गुरू में शामिन और निशातरों की गरफतारी के लिए दबिश दी जा रही है खबर जगत प्रयाग्रा से एलन सिंग की रिपोर्ट इनके पास से मोटर साइकिल भर्जी मुहर फर्जी निफ्ति पत्र और सिंगार्ड यह सब बरामद हुआ है और तरीका या था अरके फर्जी निफ्ति पत्र जारी करते थे गटनी